दोस्तों इस क्वेश्चन का हम करेंगे ssc je और बेसिक इलेक्ट्रिकल का क्वेश्चन है। तो हमें इसमें टोटल रेजिस्टेंस फाइंड करना है, जबकि इसमें क्या किया गया है, समांतर प्रतिरोध में दो दस ओम के रेजिस्टेंस लगे हों तो, तो हमारे पास इसका फॉर्मूला क्या है, इस एक इस प्रकार कर सकते हैं। एक दूसरा फार्मूला क्या है, जितना हमें नंबर आप दिया गया हो, दो रोम दिए गए तो हमें यहाँ एन के लिख देना है, और दो रेजिस्टेंस टेन ओम के लिए जो हमें नंबर दिया गया है यहाँ लिख देंगे रेजिस्टेंस आर बाई एन, मतलब नंबर जितने नंबर दिए होंगे और जितना रेजिस्टेंस मान दिया होगा। तो हमारे पास रेजिस्टेंस टेन है, दस ओम के दो प्रतिशत तो बाई दो कर देंगे, इसका आंसर हो जाएगा फाइव ओम। सेम इस प्रकार से आंसर करेंगे हम, कोई भी क्वेश्चन हो तो। ये फार्मूला है आर बाई एन। अगर सेम इस प्रकार दिया, कहीं कई बार पूछा जाता है क्वेश्चन में दस ओम के तीन प्रतिरोध या चार दस ओम के प्रतिरोध, हमें कुछ नहीं करना। अगर चार दस ओम के प्रतिरोध बोलेगा तो हम टेन बाई फोर कर देंगे, हमारा जो आंसर आएगा जो वही आंसर होगा हमारा सॉल्व करने के बाद। तो दोस्तों ssc je का मशीन का क्वेश्चन है, मशीन के टॉपिक से। तो इसमें पूछा क्या गया है, आपसी प्रेरकत्व कितना, मतलब म्यूचुअल इंडक्टेंस पूछा गया है। तो हमारे पास एल वन एल टू का मान दिया गया है और हमारे पास कपलिंग नियतांक दिया गया है जीरो पॉइंट नाइन। तो हमें म्यूचुअल इंडक्टेंस निकालना है, तो हमारा इसका फार्मूला हमारे पास ये है, ये हमारा आपसी प्रेरकत्व निकालने का फार्मूला है। इसी फार्मूले हम रखेंगे तो हमारे पास एल वन एल टू दिया गया है, एल वन दिया गया है और के भी दिया गया है कपलिंग नियतांक, तो हम किस कुछ इस फार्मूला रख देंगे, जीरो पॉइंट नाइन हो जाएगा। हमें इसको सॉल्व करना है और बस उससे अधिक कुछ नहीं करना है। तो हमारा आ जाएगा zero point three six henry. इस फार्मूले को हमेशा याद रखें। ये मशीन के टॉपिक का क्वेश्चन है, ssc je का, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, छोटा सा ही क्वेश्चन है। तो दोस्तों ssc je का क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को स्क्रीन पर दिख रहा होगा आपको, तो इसको पढ़ सकते हैं। तो हमें सिर्फ फाइंड क्या करना है बता दूंगा मैं। हमें इम्पीडेंस दिया गया, मतलब प्रतिबाधा दी गई है सिक्सटी ओम, और सिक्सटी ओम दी गई है डेल्टा में, डेल्टा के में कुछ इस प्रकार से होता है। हमें निकालना क्या है, equivalent to star connected for each star load. हमें स्टार में फाइंड करना है, स्टार में इसका मान क्या होगा। यह स्टार का सिंबल है, ये डेल्टा का। हमें कुछ नहीं करना है, इसका सिंपल सा फार्मूला है। अगर हमें अगर इसको निकालना है, डेल्टा दिया को स्टार में निकालना है, तो हम ये फार्मूला का यूज करेंगे। अगर हमें डेल्टा दिया गया है तो पूछेगा कि स्टार में कितना फाइंड होगा, अगर एक ही मान दिया गया तो हम कुछ नहीं करेंगे, थ्री डेल्टा कर देंगे। ये फार्मूला इस फार्मूले हम रख देंगे। तो हमें पूछा गया स्टार में क्या है, तो डेल्टा टू स्टार में, तो हम इस फार्मूले में रख देंगे, तो हमारे पास सिक्सटी इंटू थ्री कर देंगे तो ट्वेंटी ओम आंसर आ जाएगा। देख सकते हैं, इस दोनों फार्मूले को हमेशा याद रखें।
से करना है। इसमें पूछा कि एक स्टोव एलिमेंट 230 वोल्ट लाइन से जुड़ा जाने पर 15 एम्पियर धारा लेता है, एक यूनिट ऊर्जा की खपत करने में ये कितना समय लेगा। इसमें टाइम पूछा गया है, एक यूनिट एनर्जी को ख़त्म करने में कितना लेगा। तो इसे एक जगह फार्मूला ये होता है पी वी आई टी, लेकिन हमें एक समय टाइम निकालना है वन यूनिट एनर्जी को खपत करने में। तो हमारे पास क्या है, वन यूनिट, इसका फार्मूला हो जाएगा वन यूनिट वी आई टी. इस फार्मूले में मान रख देंगे तो इस फार्मूले में पैरामीटर सारे रख देंगे तो आंसर ऑलरेडी आ ही जाएगा। एक यूनिट मतलब क्या होता है, एक हज़ार watt, one unit equal to एक हज़ार वाट होता है। और हमारे पास वोल्टेज कितना दिया है, 230 वोल्ट, जैसे कि आप देख रहे हैं। और हमारे पास करंट दिया गया है 15 एम्पियर, और हमें टाइम फाइंड करना है, टी को फाइंड करना है। तो हम कुछ नहीं, इसको सॉल्व करेंगे, जो आंसर आएगा तो हमारा आंसर आ जाएगा zero point three six S S. तो हमारे पास ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो हमारा दिया गया है आंसर के अकॉर्डिंग ऑप्शन में यही पास में, तो हम इसको आंसर लगा देंगे। तो दोस्तों ये ssc je electrical का क्वेश्चन है। तो चलिए हम क्वेश्चन पर आते हैं। इसमें पूछा क्या कि यदि अस्सी चालक और आठ पोल हो तो पोल पिच क्या होगी। हिंदी इंग्लिश दोनों क्वेश्चन लिखा तो क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं। तो हमें निकालना क्या है, pole pitch, value of pole pitch. तो पोल पिच का फार्मूला क्या होता है मैं आपको पहले बता देता हूँ। पोल पिच निकालने का फार्मूला क्या होता है, इक्वल टू जेड बाई पी। तो जेड का मतलब क्या होता है मैं बता देता हूँ, यह होता है नंबर ऑफ कंडक्टर, जेड का मतलब होता है, और पी का मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ पोल, मतलब पोल की संख्या। इस फार्मूले हम रख देंगे तो हमारा पोल पिच निकल आएगा। तो चलिए हम वैल्यू को पुट करते हैं। तो हमारा कंडक्टर कितना दिया गया है देख सकते हैं, एटीन दिया गया है, और नंबर ऑफ पोल कितने दिए गए हैं, आठ पोल, एट। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा पोल पिच कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। तो हमारे पास पोल पिच कितनी होगी, टेन। और पोल पिच होती क्या है मैं बताता हूँ। हेलो दोस्तों, ssc je electrical के क्वेश्चन है। चलिए हम क्वेश्चन पर आते हैं। इसमें हमें निकालना क्या है, इसमें फ्रिक्वेंसी पता करनी है। फ्रिक्वेंसी क्या होगी, जबकि हमारे पास कितने दिए हैं, फोर, फोर पोल दिए गए हैं और पंद्रह सौ आर पी एम इसकी स्पीड है मशीन की। तो चलिए हम इसका फार्मूला लिखते हैं क्या होता है। ये सिंक्रोनस स्पीड निकालने का फार्मूला है आई पी। ये फार्मूला है N S one twenty F by P. तो एन एस का मतलब होता है सिंक्रोनस स्पीड, एफ का मतलब फ्रिक्वेंसी होता है, पी का मतलब नंबर पोल होता है। इस फार्मूले में हम वैल्यू को पुट करते हैं। चलिए पुट करके हम दिखाते हैं आपको। ये हमने वैल्यू पुट कर दी। तो एन एस में सिंक्रोनस स्पीड दिया गया पंद्रह सौ आर पी एम जैसे कि है, और हमें फ्रिक्वेंसी पता करनी है और नंबर ऑफ पोल दिया गया है चार। तो इसको, इसको हम सॉल्व करते हैं, जो हमारी वैल्यू आएगी वही हमारा आंसर होगा। इसको हम सॉल्व करते हैं, हमारी जो फ्रिक्वेंसी आई है फिफ्टी हर्ट्ज आई है। फ्रिक्वेंसी कितनी हर्ट्ज में होती है तो।